इस वीडियो में NCRT टेंथ क्लास विज्ञान अध्याय आठ जीव जनन कैसे करते हैं पेज नमबर 142 तथा पेज नमबर 146 के सभी प्रस्ण समझ के साथ करने वाले हैं तो चलिए आएए प्रारम करते हैं तो पेज नमबर 142 का पहला प्रस्ण प्रारम करते हैं DNA प्रतिकिर्ती का प्रजनन में क्या महत्व है उतर लिखेंगे DNA प्रतिकिर्ती का प्रजनन में काफी महत्वपूर्ण घूमिका है ये प्रतिकिर्ती संख्या में दो बनती है जिसमें एक मूल कोशिका में रह जाती है औ और एक प्रतिकिर्थी को बाहर निकलना होता है जिसके उतर जीविता के लिए अन्य कोशिका का निर्माण होता है इस प्रतिकिर्थी में बिभिन्यताएं होती है ये दोनों प्रतिकिर्थी एक समान ही होती है किन्तु मौलिक रूप में बिभिन्यताएं रखती है ये प्रतिक प्रतिकिर्थी कोशिकाओं के रासायनिक किरिया के उपयोग से निर्मित होती हैं। प्रस्न है कि DNA प्रतिकिर्थी का प्रजनन में क्या महत्व है। तो DNA प्रतिकिर्थी में ये संख्या में दो बनता है। और इन दोनों में से एक बाहर निकलता है और एक अंदर ही रह जाता ह तो होता क्या है कि जो बाहर निकलेगा उसके अनुरक्षण है तो पुनह उसे संगठित कोशिका के रूप में बनना होगा तो इस तरह से रसाइनिक क्रिया का उपियोग करते हुए यह एक संगठित कोशिका का रूप लेता है और बाहर निकल जाता है दूसरा नमर प्रस्ण जीवों में विभिनता एस्पीसिज के लिए तो लाभदायक है परन्तु बेश्टी के लिए आवस्य नहीं है क्यों तो उतर लिखेंगे यदि जीवों में विभिनता नहीं हो तो वे परियावरण के साथ अपना ताल मेल बैठाने में सक्षम नहीं हो पाएंगे इसलिए यदि विभिनता एस्पीसिज अर्थात जाती कि आस्तित्व के लिए लाभदायक तो है किन्तु पूरे बेश्टी के लिए आवस्यक नहीं है अब देखिए जीवों में विभिनता नहीं हो तो क्या होगा कि वो परियावरण से अपना ताल मेल नहीं बैठा पाएंगे उदारण के लिए मान लिया जाए कि हर साल गर्मी के दिनों में रिकोर्ड तोड़ गर्मी हो रही है 45 डिगरी, 46 डिगरी, 47 डिगरी, 48 डिगरी ये कलांतर में और बढ़ता जाएगा अब इसकी अधार पे हमें यदि गर्मी सहने की छमता बढ़ती नहीं जाएगी अर्थात विभिनता नहीं आएगी तो क्या होगा हम परियावरण से ताल मेल नहीं बैठा पाएंगे और गर्मी के कारण ही हमारी मृत्यू हो जाएगी तो इसलिए बदलाव जरूरी है जिसे हम विभिनता के रूप में समझते हैं अब प्रारम करते हैं पेज नंबर 146 के प्रस्न पहला प्रस्न है द्वी विखंडन बहु विखंडन से कीस प्रकार भिन है तो उतर लिखेंगे द्वी विखंडन तथा बहु विखंडन एक दूसरे से पुनता भिन है जब कोई जीव दो से अधिक भागों में विभाजित हो जाता है तो उस क्रिया को बहु विखंडन कहते हैं दो से अधिक में जो भी भाजित हो जाए तो बहु भी खंडन कहा जाता है इसके उदाहरन है मलेरिया पर जीवी तथा पलाजमोडियम कई बार परिच्छा में आता है तो ये दो नाम आप याद रखेंगे बहु भी खंडन के उदाहरन मलेरिया पर जीवी तथा पलाजमोडि किन्तु जब कोई जीव कीवल दो भाग में खंडित होता है तो उसे द्वी विखंडन कहा जाता है जैसे अमीबा तो यह जानु द्वरा जनन से जीव किसप्रकार लभानुत होता है तो उतर लिखेंगे बिजानु को हम बहुत दिनों तक संग्रहित कर सकते हैं क्योंकि इनका बाहर यावरण जो होता है कठोर छिलके के रूप में होता है जब बिजानु को नमी मिटी तथा बायू की उचित मातरा प्राप्त होती है तो वे बिरिधी करके पौधे रूपी नए जीव के रूप में उत्पन होते हैं इस प्रकार उचित वातावरण के अनुसार बिजानु से जीव प्राप्त किया जा सकता है देखिए ये बिजानु द्वरा जनन बहुत ही लभदायक होता है बिज को संग्रहित कर लिया जाता है जैसे मान लिया जाएगी चने को संग्रहित कर लिया गया और हम चाहें तो चने से जब चाहें उचित परियावरण देकर अर्थात मिटी बायू नमी जल आदी की बेवस्था कर हम उससे चने का पौधा प्राप कर सकते हैं तिसरा प्रस्ण क्या आप कुछ कारण सोच सकते हैं जिससे पता चलता हो कि जटिल सनरचना वाले जीव पुनरुद भवन द्वारा नई संतती उत्फपन नहीं कर सकते उतर लिखेंगे जटिल संरचना वाले जीव में पुनरुद भवन करके नए जीव उत्पन नहीं किये जा सकते हैं क्योंकि ऐसे जीव में विसेश उतकों द्वारा विसेश अंग निर्मित होता है जिनके कार्य अलग-अलग रूप में बटे होते हैं और सभी अंगों की अलग-अलग दक्षता का ताल मिल करके एक जटिल जीव निर्मित होता है किसी एक अंग को अलग करके सारे कार्य कराना चाहें तो यह संभण नहीं है इस प्रस्ण में सबसे पहले आप यह समझ लें कि पुनरुद भवन यह जो सब्द है यह क्या है तो पुनरुद भवन का अर्थ होता है कि अगर काट दिया जाए उसको तो फिर से उत्पन हो जाए जैसे मान लिया जाए कि छिपकिली की पूछ जो है कट जाती है तो वो फिर से आ जाता है किन्तु अगर हमारा हाथ कट जाए तो क्या हमारा हाथ पुनह वापस आ जाएगा ऐसा नहीं होता है क्योंकि हम बहुत ही जटिल संरचनवाले जीव हैं ये एक विशेस दक्षता वाले उतकों के निर्मान से बना हुआ अंग होता है और इस अंग को पूरा सरीर पुनह अस्थ खापित करने में सक्षम नहीं होता है चौथा प्रस्न कुछ पौधे को उगाने के लिए काईक प्रवर्धन का उपयोग क्यों किया जाता है सबसे पहले तो काईक प्रवर्धन का अर्थ समझ लें काईक प्रवर्धन का मतलब है कि उसे काट कर रोप दिया जाए काईक प्र प्राप्त नहीं किया जा सकता उन्हें काईक प्रवर्धन से उगाया जाता है। बाद में उसमें से जब निकल जाएगा जड़ तो काट लिया जाए और अन्य जगह पर रोप दिया जाए तो उसे दाब बिधी करते हैं। कलम बिधी अर्थाथ सटा लगाना, सटा बनना आप समझते होंगे, वो बिधी क्या है कि पेण पौधे के किसी तने को वहां रगड दिया जाता है और उसमें मीटी भी डाल देते हैं और प्रती दिन पानी दिया जाता है, परिणाम स्वर उसमें से सुक्ष्म जड़ निकल आ पाच्वा नम्मर प्रस्ण, डियने की प्रतिकिर्ती बनना जनन के लिए आवस्यक क्यूं है? यहां उतर लिखेंगे, डियने की प्रतिकिर्ती का बनना अतियन्त आवस्यक है, क्योंकि इस प्रतिकिर्ती में दो जीवों के गुण होते हैं, जिससे इनमें विभिनता आती है, और यही विभिनता विशम परिस्थिती में जीव के आस्तित्व को बनाए रखता है, जीव के गुण होते हैं, जिससे इसमें विभिनता आती है, और जब तक विभिनता नहीं आएगी, कोई जीव परियाबरण का चयन नहीं कर पाएगा, यह डियने दो प्रतिकिर्ती का निर्मान करता है, जिसमें से एक प्रतिकिर्ती मूलकोशिका में रह जाती है, और दूस तो इस तरह से इन दोनों पेज के सभी प्रस्न समाप्त हो गया फिर हम लोग अगले पेज के प्रस्नों के साथ अगले विडियो में उपस्तित होंगे धन्यवाद